आज हम जो बात कर रहे हैं ADVERTISEMENT WRITING. एडवर्टाइजमेंट कई प्रकार के हो सकते हैं। मैट्रिमोनियल हो सकते हैं एडवर्टाइजमेंट, यानी कि वैवाहिक विज्ञापन भी हो सकते हैं, और कोई प्रॉपर्टी से संबंधित भी हो सकते हैं, सेल वाले, परचेज वाले, कोई किराए के लिए भी हो सकते हैं, एकोमोडेशन वाले, किराए पे देने हैं, किराए पे लेने हैं, न्यूज़पेपर्स में आप देखते होंगे। अपॉइंटमेंट्स के लिए भी हो सकते हैं, कहीं पर कोई पोस्ट खाली है, कोई जगह खाली है, उसके लिए भी हम एडवर्टाइजमेंट दे सकते हैं।
सर
हाँ।
किराए पर देने के लिए तो होता है, लेने के लिए भी होता है।
हाँ, लेने के लिए भी हो जाता है कई बार, पर लेने के लिए कम होता है, क्योंकि वो जो इतने सारे जो होते हैं ना एडवर्टाइजमेंट, उनमें से कहीं ना कहीं उसको मिल जाता है।
ऐसा वही।
फिर भी कई बार मैं आपको बताऊँ, जैसे मान लो कोई बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, है ना, अब उस ऑर्गेनाइजेशन को कोई बड़ी जगह चाहिए किराए पर, किराए के लिए, तो वो भी अपना एडवर्टाइजमेंट देता है, कई बार लोग देते हैं। ठीक है।
Okay sir.
हाँ, खोया पाया वाला भी दे दिया जा सकता है कि किसी का
Yes sir.
Yes sir.
कोई सामान खो गया, उसके भी एडवर्टाइजमेंट आप देखते होंगे न्यूज़पेपर में।
Yes.
कोई सामान पाया है, किसी को मिलता है तो उसका भी दिया जा सकता है। अपने व्यापार से संबंधित, अपने व्यवसाय से संबंधित भी दिए जा सकते हैं।
Yes sir.
कुछ लोग अपना नाम परिवर्तन करते हैं, पता परिवर्तन करते हैं, उसका भी दे सकते हैं। कुछ मिसिंग पर्सन्स के भी हो सकते हैं, लापता वाले। तो एड एक्चुअली कई प्रकार के हो सकते हैं, लेकिन अब अपनी बात क्या है कि अपने को मेन क्या है, थोड़ा सा क्वेश्चंस के हिसाब से अपन इसको लें। और जैसा कि मैंने बताया था कि ये जो एड होते हैं काफी महँगे होते हैं, वर्ड्स के हिसाब से, साइज के हिसाब से चलते हैं। कितने वर्ड्स का आप एड दे रहे हो उसके हिसाब से उसके पैसे हो जाते हैं। आप कितना लंबा दे रहे हो, कितना बड़ा दे रहे हो, उसके हिसाब से उसके पैसे हो जाते हैं। तो अब ये चीज क्या है कि अपन जब दो चार करेंगे नहीं ना, जब तक अपन, तब तक अपने लिए समझना थोड़ा सा मुश्किल होगा। क्लियर होगी मेरी बात आपको? तो अब इनमें क्या ध्यान रखना होता है कि भाई जैसे क्लासिफाइड होते हैं तो मैंने जैसे बताया कि इसमें शब्दों के हिसाब से पैसे लगते हैं, तो अपन किस तरीके
Yes sir.
Yes sir.
से इस एड को लिखें, सारी जानकारी भी आ जाए, है ना, और कम से कम शब्दों में अपना काम चल जाए। तो पूरे सेंटेंसेस बना के नहीं लिखे जाते हैं, ध्यान रखें आप। समझ रहे हैं मेरी बात को आप?
Yes sir.
तो इसमें अपने को मेन ये देखना है कि भाई कैसे अपन इनको शब्दों को थोड़ा सा सेट करें। मैं सबसे पहले तो क्या कर रहा हूं आपके लिए, एक क्वेश्चन लिखता हूं मैं आपके लिए, ठीक है। ये अपना अपन अब समझ जाएंगे, मैं समझा रहा हूं अब किस तरीके का है। <coughs> मिस्टर राजवीर गुप्ता लुकिंग, क्वेश्चन को समझना जरूरी है, for a bride for his son, write a write an advertisement to be published in the matrimonial matrimonials. Matrimonials का मतलब वैवाहिक,
Yes sir.
जो वैवाहिक विज्ञापन होते हैं ना, वर वधु के लिए जो दिए जाते हैं,
Yes sir.
मैट्रिमोनियल। मैंने कुछ गलत लिख दिया क्या? हाँ, अब तो सही है, मैट्रिमोनियल्स, अब तो स्पेलिंग सही लिखी है मैंने। ये फिर कुछ अमेरिकन चक्कर है, अब ये फिर अमेरिकन चक्कर है कुछ, ठीक है ना। Columns, column of a local news paper. Question समझ में आया क्या आपको?
Yes sir.
क्या क्वेश्चन कह रहा है कि कोई मिस्टर राजवीर गुप्ता है, लुकिंग फॉर, वो एक तलाश में है, एक दुल्हन की तलाश में। ब्राइड का मतलब दुल्हन, और किसके लिए?
Yes sir. उनके बेटे के लिए।
अपने बेटे, अपने बेटे के लिए, ठीक है भैया।
Yes sir.
तो अब बात यह है कि मैंने जैसे कि आपको बताया था कि मैंने आपको एक बात बताई थी कि अपन किसी का भी जो एड दे रहे हैं, अब अपने को क्या चाहिए? एक दुल्हन चाहिए अपने को। समझ में आ गई बात आपको?
Yes sir.
अब इनके बेटे के लिए इनको दुल्हन चाहिए। तो अपन सबसे पहले तो क्या बताएँगे कि लड़का कैसा है? क्लियर हो रही मेरी बात आपको?
Yes sir.
सबसे पहले अपन क्या बताएँगे कि जो लड़का है, कैसा है?
लड़का कैसा है?
ज़रूरी है ना ये चीज़ तो।
Yes sir.
और लेकिन इसके लिए अपन क्या करेंगे, एक सबसे पहले एक बॉक्स बनाएँगे, आप मैं आपको बताता हूँ अभी। फिर मैं आपको जैसे लिखूँगा ना, मैं आपको बताना शुरू करूँगा। सबसे पहले अपन क्या करेंगे, इसके लिए एक बॉक्स बनाएँगे अपन। बॉक्स मैं आपको बताता हूँ। यहाँ से अपन ने बॉक्स बनाया इस तरीके से, है ना? ये बना लिया अपन ने बॉक्स एक यहाँ पर। अब इस बॉक्स में अपन क्या करेंगे, एक लाइन और खींचेंगे अपन। अच्छा चाहिए क्या अपने को दुल्हन, है ना?
Yes sir.
तो अपन क्या करेंगे, यहाँ पर एक लाइन और खींचेंगे इस तरीके से, ये ये लाइन खींच दी अपन ने एक।
Yes sir.
क्लियर हो गई बात आपको? अब समझ लेना अच्छे तरीके से फॉर्मेट को। यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, ब्राइड कैपिटल लेटर में, ब्राइड वांटेड। खाली ब्राइड भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। समझ रहे हैं आप मेरी बात को?
Yes sir.
अब आइए आप नीचे जरा। अब आप क्या लिखेंगे यहाँ पर, देखो मैंने आपको क्या कहा है, एक तो आप कुछ ऐसे फिक्स कर लिए जैसे इनवाइटेड, या इनवाइटेड की जगह अपन वांटेड भी कर सकते हैं, वांटेड। अब पहले लड़के के बारे में आप बता दो किसके लिए चाहिए, तो किसके लिए कि फोर, ठीक है। अब लड़के के बारे में बताना शुरू करो आप, देखना जरा लैंग्वेज आप, फॉर स्मार्ट, हैंडसम, ठीक है, आ रहे हैं ना लड़के के बारे में बता रहे हैं ना अपन, लड़का कैसा है, इनवाइटेड या Wanted for smart
Yes sir.
Yes sir.
handsome. इसके बाद उसकी थोड़ी सी आप एज बताएं आप लड़के की, जरूरी होती है। मान लीजिए आपने कह दिया 25, अब 25 से वो समझ जाएंगे कि 25 25 साल का है वो। फिर आप उसकी हाइट भी लिख सकते हैं, कुछ चीजें जरूरी होती है, जैसे हाइट आपने लिख दी five, five feet four inches, हो गया। आपने लड़के के बारे में बता दिया ना लड़का कैसा है।
Yes sir.
आपने लिखा ना इनवाइटेड या वांटेड, यानी कि आमंत्रित की जाती है या चाहिए फॉर के लिए, तो पहले लड़के के बारे में बता दो आप। For smart, handsome, 25 oblique five foot four inch, समझ जाएगा समझने वाला, है ना।
Yes sir.
Yes sir.
जाति भी बता सकते हो आप, गुप्ता बॉय, ठीक है साहब, हो गया। अब आपको थोड़ा सा ये भी बताना पड़ेगा कि वो लड़का करता क्या है, लड़का करता क्या है, उसकी इनकम कितनी है।
Yes sir.
मेरी बात समझ में आ रही है आपको?
Yes sir.
थोड़ा सा कोमा लगा सकते हैं आप, हैंडसम, ये यहाँ पर आपने कोमा लगा दिया, ये, और यहाँ पर आपने कोमा लगाए तो लगा देने जरूरत नहीं है, गुप्ता बॉय के बाद आप कोमा लगा दें, ये लीजिए। अब आप क्या लिखेंगे लड़के के बारे में, क्या आप बताना चाहते हो ऑक्यूपेशन, आप इमेजिन कर सकते हो, क्या इमेजिन कर सकते हो? कंप्यूटर इंजीनियर, स्पेलिंग गलत लिख दी क्या मैंने? हाँ,
कंप्यूटर की स्पेलिंग।
आ गया।
Yes sir, computer की स्पेलिंग।
computer इंजीनियर, engineer. अब और क्या लिख सकते हो आप? मतलब पूरा सेंटेंस नहीं लिखना आपको कि he is a computer engineer, he is smart, he is handsome, ऐसे कुछ नहीं लिखना है आपको, समझ रहे हैं आप?
Sir amount उसका।
Yes sir.
अमाउंट आप वो महीने का कितना कमा लेता है या साल का कितना कमा लेता है। मान लीजिए आपने लिख दिया ten lakh P A, P A का मतलब क्या हो गया? पर एनम, पर एनम।
Sir.
ठीक है भैया, हो गया।
Yes sir.
अब ये तो आपने लड़के के बारे में काफी है, इतना ज्यादा तो सब कुछ थोड़ी बता देंगे अपन इसके अंदर, थोड़ा सा आइडिया दिया जाता है बस, कैसा लड़का है, है ना। और आप कुछ लिखना चाहते हैं तो आप, और आप कोई जानकारी दे, देखो आपको डिपेंड करता है, फिफ्टी वर्ड्स की लिमिट होती है।
Yes sir.
सेटल्ड, सेटल्ड की स्पेलिंग, सेटल्ड कहाँ सेटल है? इन मुंबई, ये भी बता दो, क्लियर।
Yes sir.
अब आप क्या लिखेंगे, ये आप यहाँ पे फुल स्टॉप लगा सकते हो, लड़के के बारे में जानकारी हो गई, ठीक है ना, या मत लगाओ आप, चलो आगे बढ़ जाओ।
Yes sir.
ए, अब लड़की कैसी चाहिए वो बता दो, कैसी लड़की चाहिए। इसको आप ऐसे भी कर सकते हो, चलो इनवाइटेड आपने वहां पे लगा दिया, इसको आप ऐसे भी कर सकते हो, इसको आप ऐसे कर सकते हो, जरूरी नहीं है हम उस किताब की लैंग्वेज को ही लिखें। ये लीजिए, आप ऐसे भी कर सकते हो, ये लीजिए फोर ए, यहाँ पर आप ए लगा दीजिए, four a smart handsome twenty four five feet four inch Gupta boy computer engineer ten lakh per annum settled in Mumbai, Mumbai. अब आप इस इनवाइटेड को यहाँ ले आओ, इनवाइटेड या आप इसको वांटेड भी कर सकते एक ही लिखना है आपको। ए अब आपको लड़की के बारे में बताओ कैसी लड़की चाहिए? कैसी चाहिए? ब्यूटीफुल सबको चाहिए। स्लिम और बोलो कैसी लड़की चाहिए? वेल एजु है? वेल एजुकेटेड ठीक है भैया।
कुकिंग आनी चाहिए।
कुकिंग आनी चाहिए। हैं? और लिख दीजिए वेल वर्स्ड वेल वर्स्ड क्या कर दिया? वेल वर्स्ड का मतलब निपुण। Well versed in household work ठीक है? हो गया? और कुछ लिखना है? और बताओ।
Yes sir.
हो गया? काफ़ी है और तो क्या सारी चीज़ें इसी में थोड़ी लिख दोगे आप?
Yes sir.
और लिख दो आप फ्रॉम ए नाइस फैमिली हो गया बस काफ़ी है। कांटेक्ट अब आप कांटेक्ट बता दीजिए कहाँ कांटेक्ट करना है। ठीक है ना? टू किसको कांटेक्ट करेंगे? अरे किसको कांटेक्ट करेंगे?
Sir Rajiv mister Rajiv mister Rajiv Gupta.
आ, Rajveer
Rajveer.
Rajveer Gupta. Contact to Rajveer Gupta. Phone number दे दीजिए। ऑन फ़ोन नंबर कुछ भी लिख दीजिए आप। Nine eight seven six zero three four two five five. Clear हो गया? ये लीजिए, हो गया आपका शॉर्ट एंड
यस
यस सर.
समझ में आ गया आपको? क्लियर हो गया, नहीं हुआ?
हो गया।
हो गया सर।
अच्छी तरह समझ में आ गया कि किस तरीके से अपने को लिखना होता है।
Yes sir.
यस।
Yes sir.
क्लोज कर दो।
yes
No sir one more.
क्या? नहीं नहीं, अभी इसको तो क्लोज कर दूं ना।
स्क्रीनशॉट।
हाँ सर इसको स्क्रीनशॉट।
अच्छा एक और बता दूं मैं आपको, आप ये कह रहे हो।
सर
हाँ
ये फिफ्टी वर्ड्स में लिखना होता है ना?
हाँ बिल्कुल।
ओके।
अ, एक क्वेश्चन अपन और लिखते हैं यहाँ पर। क्वेश्चन क्या है आपका? Your parents and you are in search of, अब एक थोड़ा सा उल्टा कर दें अपन इसको, of a bride groom, of a bride groom, हाँ, फॉर योर सिस्टर, ठीक है भाई।
क्या है? ग्रूम।
Prepare an ADVERTISEMENT to be published in a newspaper.
Sir
हाँ बोल।
ना तो सर वो ये क्या लिखा है आइए।
हाँ यार ये मेरे वो कीबोर्ड हो जाता है ना।
Sir in.
और सर न्यूज़पेपर में स्पेस।
हाँ ये एक्चुअली ये अभी ये हो जाता है कभी कभी, अभी आदत नहीं है ना अपनी, अपनी वो एक्चुअली वो आदत नहीं है ना। हाइफन आएगा। हाँ भाई, अब अपने को क्या है डिटेल देखो, ऐसा आप मत सोचो कि भैया आपको डिटेल मिल जाएगी हमेशा, डिटेल अपने को खुद इमेजिन करनी पड़ेगी, ठीक है। अब अपन क्या करेंगे, सबसे पहले एक टेबल बनाएंगे अपन। ये टेबल हमने बनाई यहाँ से, ये बना दी हमने टेबल, मतलब टेबल के बॉक्स बनाएंगे अपन, है ना। और ये इसके अंदर ऐसे अपन ने कर दिया है यहाँ पर।
अब अपने को क्या है क्वेश्चन में अपनी डिमांड क्या है? ब्राइड ग्रूम चाहिए अपने को।
यस सर
ग्रूम भी बोल सकते हैं अपन इसको। क्या बोल सकते हैं? ग्रूम। तो सबसे पहले तो अपन क्या कर देंगे? ग्रूम भी लिख सकते हैं खाली अपन। ध्यान रखना आप। क्या लिख सकते हैं अपन? ग्रूम।
Groom sir.
इतना भी लिख सकते हैं अपन। वो पता चल जाता है, वो इस तरीके से बने हुए होते हैं वो। ये जो ऐड होते हैं ना, वो इस तरीके से कॉलम में आते हैं कि वो अपने आप समझ में आ जाता है कि हाँ भाई क्या है, क्या ऊपर एक पूरा लिखा हुआ और होता है ग्रूम, वर, और उसके नीचे फिर सारे के सारे वही होते हैं उसी तरीके के, जिनमें दूल्हों की तलाश होती है। एक उधर टाइटल डाल दिया ब्राइड, अब ब्राइड के नीचे दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, सारे के सारे जो होंगे ना वो ऐसे ही होंगे, मतलब जिनमें की दुल्हन की तलाश होगी।
yes
अब इसमें अपने को ज़्यादा अच्छा क्या है, जैसे मैं तो खैर बता ही रहा हूँ, बाकी जैसे आप न्यूज़पेपर सबके यहाँ आता होगा, अब देखो संडे को न्यूज़पेपर आएगा, आप उस न्यूज़पेपर को उठाना और उसमें देखना आप, उसमें उनको पढ़ोगे ना आप एक बार, तो आपको काफ़ी कुछ क्लियर हो जाएगा इसके बारे में कि किस किस तरह की चीज़ों को अपन मेंशन कर सकते हैं, है ना। अब अपन क्या करेंगे, देखो अब अपने को क्या करना है, लड़की के बारे में बताना है, लड़की के बारे में बताना है ना कि भाई लड़की कैसी है, लड़की कैसी है और उसके लिए लड़का अपने को कैसा चाहिए, यही बात है ना।
Yes sir.
ठीक है, समझ में आ रही है बात आपको?
Yes sir.
आप हाँ, आप चाहें तो पहले लड़के के बारे में बता दें, पर ज़्यादा ठीक यही रहता है कि भाई अपन पहले किसके लिए चाहिए उसके बारे में बता दें अपन, ज़्यादा अच्छा रहता है। तो अपन क्या करेंगे, for a beautiful slim, imagine कर लो आप, वेल एजुकेटेड, और क्या लिख सकते हो आप लड़की के बारे में बताओ? गवर्नमेंट टीचर, ये लो और लिख दो आप गवर हाँ संस्कारी तो खैर होती ही है।
Sir संस्कारी है।
गवर्नमेंट टीचर, ये आपने एक डिटेल और बता दी इसकी। लड़की क्या है? गवर्नमेंट टीचर है। और और
कोई सैलरी इसकी?
सैलरी तो ठीक है, वो इतना ही पर्याप्त है अपने आप में। गवर्नमेंट टीचर है तो वो सब सैलरी क्लियर है, लिखने की ज़रूरत नहीं है। लड़की की सैलरी लिखने की ज़रूरत नहीं है, लड़के की ज़रूरी होती है है ना? और गवर्नमेंट टीचर है तो वो अंडरस्टूड है, अपने आप में इतना ही पर्याप्त है कि गवर्नमेंट एम्प्लॉई है बंदा।
हाँ।
तो सैलरी तो अच्छी होगी होगी और बाकी सुविधाएँ भी अच्छी होती हैं और चाहे सैलरी कम भी हो तो भी प्रेफर करते हैं लोग गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को। ध्यान रखिए आप, सिक्योरिटी होती है जॉब की भैया। आप इसके बारे में और कुछ लिख सकते हो, लड़की कैसी जाति वगैरह के बारे में लिख सकते हो आप, जाति क्या है उसकी आप लिख सकते हो, थोड़ा सा ठीक रहता है। पंजाबी, ठीक है ना, पंजाबी गर्ल, ये लो आपने ये लिख दिया। और फादर के बारे में लिख सकते हो आप, फादर क्या है, फादर बता सकते हो आप, बिजनेसमैन, ठीक है। अच्छा, और काफी है। अच्छा, एज वगैरह के बारे में आप लिख सकते हो, एज और ये तो जरूरी होती है देखो, ठीक है ना, एज और ये सारी चीजें तो जरूरी होती है, तो एज तो आप यहीं पर ही ले आओ।
Yes sir.
स्लिम के बाद में आप एज ले आओ। एज आप कितनी लिख सकते हो, लिख दो आप इसकी ट्वेंटी टू या ट्वेंटी थ्री कर दो।
अरे यार।
ट्वेंटी थ्री। हाइट कितनी है इसकी, पाँच फीट। और नॉर्मल एज लिखो जी, मतलब आप बहुत ज्यादा कम ज्यादा भी मत लिखो, है ना। आप सेंटीमीटर में भी लिख सकते हो, ऐसा नहीं है कि आप सेंटीमीटर में लिख, आपने लिख दिया वन सेवेंटी फाइव, अब वन सेवेंटी फाइव से समझ में आ जाएगा कि ये इसकी लंबाई है, है ना। इंच में भी लिख सकते हैं और अपन सेंटीमीटर में भी लिख सकते हैं। वेल एजुकेटेड हो गई, गवर्नमेंट टीचर हो गई, पंजाबी गर्ल है, फादर बिजनेसमैन है, है ना भैया। और अब इसके लिए अपन, अब, है ना, लड़की के लिए
Yes sir.
Yes sir.
हो गया। अब इनवाइटेड
Yes
क्या, अब आप बता दो लड़का कैसा चाहिए।
स्मार्ट, हैंडसम.
हाँ हाँ, invited a smart
P U N
handsome और
well educated.
अच्छा वेल एजुकेटेड भी चाहिए। और कैसा चाहिए?
Government employee.
अच्छा गवर्नमेंट एम्प्लॉय चाहिए आपको, ओके गवर्नमेंट एम्प्लॉय।
और
Nice family from nice family.
अच्छा अच्छे परिवार का भी चाहिए फ्रॉम नाइस फैमिली और हो गया? और कुछ डिमांड है?
सर कास्ट की भी तो हो सकती है।
Punjabi Punjabi.
अच्छा। पंजाबी भी लो साहब आप, पंजाबी चाहिए तो ये लो। अच्छा आप यहाँ जोड़ सकते हो इसको आप, जैसे आपने ये लिखा है ना अभी from a nice Punjabi family यहाँ जोड़ सकते हो आप इसको।
गुरु जी एज
From a nice Punjabi family हो गया? और कुछ?
Yes sir.
गुरु एज भी जोड़ सकते हैं गुरु जी इसमें?
और कुछ? एज तो अंडरस्टूड हो जाती है कि भाई लड़की जब इतनी है तो उसके हिसाब से ही आ, लड़का होना चाहिए फिर। वो तो थोड़ा सा अंडरस्टूड हो जाता है। ये कुछ चीज़ें अंडरस्टूड होती हैं कि लड़की अगर तेईस साल की है तो लड़का तेईस साल से ज़्यादा का ही होना चाहिए, पर बहुत ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए। ये नहीं साठ सत्तर साल का हो जाए। दो तीन चार पाँच साल का डिफरेंस होना चाहिए, ठीक है। अब तेईस साल की लड़की है तो ये भी नहीं कि बीस साल का ही लड़का चल जाएगा। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो अंडरस्टूड होती हैं। उनको अपन एक की एज अपन ने दे दी तो दूसरा अपने आप उस हिसाब से ले लेता है कि भाई तेईस साल की जब लड़की है तो इसके लिए अगर कोई आएगा ना प्रपोजल तो वो ऐसा ही आएगा पच्चीस छब्बीस साल के आसपास के किसी लड़के का आएगा। ऐसे थोड़ा सा एवरेज मान लिया जाता है। क्लियर हुआ आपको?
Okay sir.
अब अपन लिख सकते हैं थोड़ा सा चेंज करके राइट।
Yes
अब अपन ने पहले क्या दिया था अपन ने? कॉन्टैक्ट नंबर दिया था ना? है ना?
Yes sir.
Write with complete detail बढ़ा दो थोड़ा सा। टू जो भी फादर का नाम है उनका टू मिस्टर क्या लिखोगे अब आप? मिस्टर सी पी खत्री, है ना?
yes sir.
आप एड्रेस पर जनरली एड्रेस तो देते नहीं है लोग, है ना? तो फिर भी आजकल पोस्ट बॉक्स नंबर दे दो आप, पोस्ट बॉक्स नंबर समझते हो आप? नहीं समझते?
ये ये सर वो शायद घर के बाहर बॉक्स होता है सर पोस्ट का।
घर के बाहर नहीं होता, ये जैसे न्यूज़पेपर होते हैं ना
तो सर
तो कुछ लोग क्या होते हैं कि भाई अपने बारे में नहीं बताना चाहते, ना अपना फ़ोन नंबर देना चाहते हैं, ना अपना कोई एड्रेस देना चाहते हैं।
yes sir.
तो वो क्या करते हैं, उनको एक न्यूज़पेपर एक फैसिलिटी प्रोवाइड करता है कि उनको पोस्ट बॉक्स नंबर मिल जाता है एक।
Yes sir.
समझ रहे हैं मेरी बात को आप?
Yes sir.
तो पोस्ट बॉक्स नंबर का मतलब होता है कि जैसे अपन ने लिख दिया, देखो हम राइट राइट टू, जैसे मैं आपको बताऊँ, राइट टू नाम लिख दिया आपने, mister write to C P Punjabi, ऐसे करके आपने लिख दिया, पंजाबी, है ना?
Yes sir.
अब ये कहाँ जाएगा, आपका पोस्ट बॉक्स नंबर आपने डाल दिया मान लो, है ना? बॉक्स नंबर कर दो आप, B O X box number two three one, कुछ भी दे दो आप, ठीक है ना? Box number two three one, और आप पेपर का, न्यूज़पेपर का नाम लिख दो आप, जैसे आपने लिख दिया मान लो राजस्थान, अरे यार आज बहुत गड़बड़ हो रही है, राजस्थान पत्रिका। अब पता है क्या होगा, ये जो आपको टू थ्री नंबर जो दिया गया है ना, ये राजस्थान पत्रिका के ऑफ़िस में आप गए, आपने कहा जी देखो मेरे को ये ऐड देना है, तो उन्होंने कहा ठीक है जी, तो आपने कहा देखो मेरे को है ना बॉक्स नंबर भी चाहिए, आपका ये फैसिलिटी चाहिए, वो अलग से पैसे लेते हैं इसके लिए, वो कहेंगे ठीक है आपका बॉक्स नंबर ये है, तो आप ये वाला बॉक्स नंबर वो इसमें लिख दिया जाएगा। अब ये ऐड आपका पब्लिश हो गया न्यूज़पेपर के अंदर। अब कोई भी व्यक्ति जब डिटेल भेजेगा ना अपने लड़के की, है ना, राइट विद कंप्लीट डिटेल, तो वो जब डिटेल भेजेगा ना और डिटेल पे जो एड्रेस लिखेगा लिफाफे पे, तो वो एड्रेस क्या आएगा, बॉक्स नंबर थ्री टू वन और राजस्थान पत्रिका। तो वो कहाँ जाएगा वो लेटर, राजस्थान पत्रिका के, राजस्थान पत्रिका के ऑफ़िस में जाएगा, और बॉक्स नंबर जो टू थ्री वन जो आपको अलॉट किया हुआ है ना, वहाँ पर आ जाएगा लेटर। अब आप क्या करोगे, आपने ऐड दे दिया, सैटरडे संडे को आपने ऐड दिया, संडे को आपने ऐड दिया, अब वो ऐड लोगों ने देखा, तो आप क्या करेंगे, दो दिन, चार दिन, पाँच दिन के बाद आप क्या करेंगे, राजस्थान पत्रिका के ऑफ़िस जाएँगे और उनको अपना रिसिप्ट दिखाएँगे कि देखो जी मेरा ये बॉक्स नंबर है, मेरी अगर कोई लेटर्स आए हो तो मुझे दे दो। तो इस बॉक्स नंबर पे जो भी लेटर्स आए होंगे ना, जो भी डिटेल्स आई होगी, वो वहाँ से आपको मिल जाएगी। क्लियर हो गया? इस बॉक्स का टाइम कुछ दिनों तक के लिए होता है। अब ये तो मेरे को ध्यान नहीं है कितने दिनों के लिए होता है, लेकिन दस दिन, पंद्रह दिन, एक हफ़्ता, दो हफ़्ता ये टाइम रहता है। तब तक के लिए इस बॉक्स में जो भी आएगा वो आपको मिलता रहेगा। मेरी बात समझ में आ गई आपको?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
बात को समझना ज़्यादा ज़रूरी होता है, बजाय इस चीज़ के कि अपन उसको रट्टा मार लें। क्लियर हो गई मेरी बात आपको?
Yes sir.
चलिए, अब यहाँ पर आप लिख सकते हैं, खाली ग्रूम लिख दीजिए, ग्रूम वांटेड भी लिख सकते हो आप यहाँ पर। यहाँ पर आप ग्रूम वांटेड भी लिख सकते हो। आप वांटेड की जगह इनवाइटेड भी लिख सकते हो आप। देखो, ये कोई फिक्स नहीं है ऐसा। आपको मैं बता दूँ, देखो क्लियर सीधी सीधी सी बात। आप यहाँ पर वांटेड लिख दो, आप यहाँ पर वांटेड की जगह इनवाइटेड लिख दो, है ना? आप ऐसे लिख सकते हो। ये आपका इस तरीके से हो जाता है। अब आप किसी भी चीज़ का जब ऐड दोगे ना, किसी भी चीज़ का ऐड दोगे तो इस तरीके से आपका, इस तरह से आप डिटेल लिख सकते हो। समझ में आ गई कि मेरी बात आपको?
Yes sir.
चलिए क्लोज कर दूँ मैं इसको?
सर स्क्रीनशॉट तो ले लें।
हाँ पहले क्लोज करने का मतलब मैं इसका ये।